नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Satish Chandra किताब चल रही है, इसमें हम लोग चैप्टर नंबर 11 पे पहुंच चुके हैं। कल्चरल डेवलपमेंट इन इंडिया 1300 एडी से 1500 एडी के हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। ठीक है, Delhi Sultanate की बात होगी, कल्चरल डेवलपमेंट की बात होगी, कुछ हद तक आर्किटेक्चर की भी यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो भाई जब Delhi Sultanate की स्थापना हुई इंडिया में towards the beginning of thirteen century, आप कह सकते हैं एक नया फेज शुरू हुआ यहाँ पे कल्चरल डेवलपमेंट का। ये टर्किश इन्वेडर्स जब इंडिया के अंदर आए, बहुत सारे हिस्टोरियंस ने इनको रूड बारबेरियंस बोला है। ऐसे लोग जिनको जानवरों की तरह बिहेव करना है, सबको मारना काटना है, ठीक है, सिर्फ अपने मतलब से मतलब है, कोई दिमाग नहीं है, ऐसा नहीं था। इनके अंदर बहुत दिमाग था और कल्चरली भी ये काफी रिच थे। ठीक है, नाइन्थ और टेंथ शताब्दियों में ये लोग सेंट्रल एशियन होमलैंड से पहले पहुंचे वेस्ट एशिया के इलाके में। तो मान लो ये है इंडिया, यहां पे नहीं, थोड़ा सा यहां पे खाली जगह हो, यहां बनाता हूं मैं, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको मिटा दूं, ये हम्म ये मान लो ये है इंडिया आपका, ठीक है भाई, इधर है आपका गुजरात। I am sorry, मेरा मैप बनाने का उतना अच्छा नहीं है हिसाब। तो इसमें इस तरफ आपका होगा पाकिस्तान, ठीक है, फिर पाकिस्तान के थोड़ा और ऊपर आप इधर चले जाओ तो आपका पड़ेगा अफगानिस्तान, ये अफगानिस्तान है। इस तरफ पे एक बड़ी सी कंट्री पड़ती है ईरान। ईरान के और जब वेस्ट में आप जाओगे तो यहाँ पे आता है इराक, थोड़ा नीचे आ जाओगे तो सऊदी अरेबिया, उसके नीचे यहाँ पे यमन, यहाँ पे ओमान, फिर ऊपर की तरफ आ जाओ तो आपको जॉर्डन मिलेगा, सीरिया मिलेगा, ठीक है, ऊपर टर्की मिलेगा। तो ये जो टर्की हो गया, Jordan, Syria, Saudi Arabia, Yemen, Oman, Iraq, यही सब है वेस्ट एशिया। तो ये हो गया आपका वेस्ट एशिया। फिर सवाल उठता है कि सेंट्रल एशिया क्या है। तो इस अफगानिस्तान वाला जो इलाका है, इस अफगानिस्तान के जब आप ऊपर जाओगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे तजीकिस्तान, थोड़ा वेस्ट में ऊपर की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान से थोड़ा नीचे आओगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान और इसके तजीकिस्तान के ऊपर मिलेगा आपको कजाकिस्तान, इस तरफ मिलेगा आपको किर्गिस्तान, नीचे आ जाओगे तो आपको मिलेगा इधर तजीकिस्तान। तो ये Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, ये सब किसके हिस्से हैं? सेंट्रल एशिया के हिस्से हैं। तो ये जो तुर्किश इन्वेडर्स थे ये पहले सेंट्रल एशिया से गए वेस्ट एशिया, और फिर वेस्ट एशिया से ये चल के आए कहां पे? इंडिया के अंदर। तो ये नक्शा मैं आपको सीधे सीधे मैप के थ्रू भी दिखा सकता था, बट ओवरऑल यहां पे मैं चीजें ड्रॉ कर रहा था। ड्रॉ इसलिए कर रहा था क्योंकि मैं आपको एक आइडिया देना चाहता हूं कि आपके भी दिमाग में मैप कुछ इस प्रकार से सेट होने चाहिए कि कौन सी कंट्री कहां पे लगी हुई है। ठीक है भाई, अब समझिए, ये तुर्किश इन्वेडर्स पहले सेंट्रल एशिया से गए, वेस्ट एशिया, फिर इंडिया में आए, लेकिन वेस्ट एशिया में ऑलरेडी इस्लाम धर्म को अपना चुके थे। इससे पहले भी सेंट्रल एशिया से बहुत सारे इन्वेडर्स इंडिया के अंदर आए हैं, हून कह लीजिए, कुषाण कह लीजिए, लेकिन वो जो सेंट्रल एशिया के इन्वेडर्स थे उन्होंने या तो बुद्धिज्म को एक्सेप्ट किया या हिंदुज्म को एक्सेप्ट किया। वो एक ऐसे समय पे आए थे जब इस्लाम धर्म की स्थापना नहीं हुई थी, लेकिन बाद में जो तुर्किश इन्वेडर्स आए ये सेंट्रल एशिया से पहले गए वेस्ट एशिया। वेस्ट एशिया में इस्लाम धर्म की स्थापना हो चुकी थी, बहुत तेजी से फैल रहा था, तो इन्होंने भी इस्लाम धर्म को अपनाया और उसके बाद वो इस्लाम धर्म को इंडिया में लेके आए। हालांकि इस्लाम धर्म उनसे पहले ही इंडिया में पहले ही पहुंच चुका था केरला के रास्ते। ठीक है, बहुत सारे अरब मर्चेंट्स पहले से ही इंडिया में ऑपरेट कर रहे थे इन दिल्ली सुल्तानों से पहले ही। ठीक है भाई, फिर आगे बात करते हैं कि ये जो लोग आए टर्किश इन्वेडर्स इंडिया के अंदर, ये अपना खुद का तो एक कल्चर लेके आए ही आए, साथ साथ इन्होंने इंडिया के कल्चर को भी एसिमिलेट किया। तो ओवरऑल इंडिया का कल्चर और अपना कल्चर, ये दोनों ही प्रकार के कल्चर का यहाँ पे आपको एक मैच देखने को मिलेगा। अगर आप अरेबो पर्शियन कल्चर की बात करो, अरेबिक और पर्शियन कल्चर की बात करो, which had embraced the Islamic lands from Morocco and Spain to Iran and its adjacent area, was at its height at the time. The people of the region had made many important contributions in the field of science, navigation, literature. अब देखिए यहाँ पे बात की जा रही थोड़ा अरेबिक और पर्शियन कल्चर की, आप कह सकते हैं कि फॉरवर्डनेस की, ओवरऑल इनके कल्चरल डेवलपमेंट की। ये बात बिल्कुल सही है कि जो अरेबियन कल्चर था, ये जो अरेबिक कल्चर था, ये जो पर्शियन कल्चर था, एक समय पे one of the highly advanced culture था पूरी दुनिया का। एक ऐसे समय पे इनका कल्चर प्रोलिफरेट कर रहा था जब यूरोप में एक डार्क एज चल रही थी, यूरोप में ज़्यादा साइंटिफिक अचीवमेंट्स हो नहीं रही थी। तो ये अरब और पर्शिया में जो रहने वाले लोग थे जिन्होंने ओवरऑल इस्लाम धर्म को अपनाया और इस्लामिक लैंड्स जैसे मोरक्को भी इस्लामिक लैंड बना, ईरान भी बना, कुछ हद तक स्पेन में भी इस्लामिक धर्म फैला, तो उसके चलते धर्म के साथ साथ इन्होंने साइंस, नेविगेशन, लिटरेचर के फील्ड में भी तरक्की की। ओके, जब ये टर्क्स इंडिया में आए, they not only had a well defined faith in Islam to which they were deeply attached, they also had definite ideas of government, art, architecture etcetera. मतलब जब ये इंडिया के अंदर आए थे तो अपने धर्म को तो ये मानते ही थे और अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना चाहते थे। At the same point of time ये लोग को, को गवर्नमेंट के बारे में भी आइडिया था, आर्ट एंड आर्किटेक्चर किस प्रकार से बनाना था इसके बारे में भी इन टर्क्स को आइडिया था। अब यहाँ पे टर्क्स का इंटरेक्शन होगा इंडियंस के साथ शुरू। ओके, अब टर्क्स के भी अपने खुद के स्ट्रॉन्ग रिलीजियस बिलीफ्स हैं और इंडिया में जो लोग हैं उनके भी रिलीजियस बिलीफ कोई कमजोर नहीं है, इनके भी स्ट्रॉन्ग रिलीजियस बिलीफ्स हैं। इंडिया के भी लोगों के आप कह सकते हो जो आइडियाज थे वो आर्ट के फील्ड में, आर्किटेक्चर के फील्ड में, लिटरेचर के फील्ड में ठीक ठाक डेवलप हो चुके थे।
तो अब आपको यहाँ पे दो कम्युनिटीज की एक टकराव सी देखने को मिलेगी। टकराव के साथ साथ आपको एसिमिलेशन भी देखने को मिलेगा। तो कन्फ्रंटेशन और एसिमिलेशन दोनों यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक तरफ है टर्क्स जो कि मुस्लिम कल्चर को रिप्रेजेंट करते हैं, ओवरऑल किसी दूसरी जगह से आए हैं, वेस्ट एशिया से आए हैं और एक अलग ही कल्चर अपने साथ लेके आए हैं और उनके पास गवर्नमेंट, आर्किटेक्चर, आर्ट हर तरीके का एक्सपीरियंस है। At the same point of time India में जो लोग हैं उनकी खुद की अपनी रिलीजियस बिलीफ है, वो बुद्धिस्ट हैं, जैन्स हैं, हिंदूज हैं, बट उनकी खुद की अपनी रिलीजियस बिलीफ है और उनके खुद के अपने आर्ट आर्किटेक्चर के आइडियाज हैं। तो अब दो अलग अलग लोग जिनके आइडियाज, जिनके कल्चर, जिनकी सोच थोड़ी अलग थी, तो यहाँ पे कन्फ्रंटेशन तो होना ही था, क्योंकि अगर एक कम्युनिटी अपने आप को दूसरी कम्युनिटी पे इंपोज करने की कोशिश करेगी तो एक कम्युनिटी यहाँ पे रेजिस्ट करेगी। तो यहाँ पे डिस्ट्रक्शन भी होना था और कंस्ट्रक्शन भी होना था। तो जब दो कल्चर्स मिलेंगे यहाँ पे डिस्ट्रक्शन भी होगा, डिस्ट्रक्शन भी होगा, कन्फ्रंटेशन भी होगा, एसिमिलेशन भी होगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, mutual misunderstanding and strife is always present when two sides have strongly held views. More significant, however, were the efforts at mutual understanding, which ultimately led to a process of assimilation in many fields, such as art and architecture, music, literature, and even in the fields of customs and ceremonies, ritual and religious beliefs, science and technology. मतलब कि ओवर आप देखिए दो अलग अलग कम्युनिटीज हैं, दोनों का अलग कल्चर है, तो दोनों के बीच में स्ट्राइफ होना तय है, दोनों के बीच में कल्चरल क्लैश होना तय है ओवरऑल। लेकिन बहुत सारे फील्ड्स में ये लोग एक दूसरे के साथ एसिमिलेट भी करेंगे, एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे के प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करेंगे। जैसे आर्ट में, आर्किटेक्चर, म्यूजिक में, लिटरेचर में, कस्टम्स में, सेरेमनीज में, रिलीजियस बिलीफ्स में, रिचुअल्स में, साइंस, टेक्नोलॉजी, ये दोनों ही कम्युनिटीज एक दूसरे से सीखेंगे। इनफैक्ट ये जो अरब्स और पर्शियंस आए थे, इनकी साइंस भी ठीक ठाक डेवलप थी और इंडिया में तो भाई एक से एक साइंटिफिक स्कॉलर्स थे ही। हमने एंशिएंट इंडिया में ये चीज़ देखी है। हालांकि एंशिएंट इंडिया के लेक्चर्स मैंने आपको पढ़ाए नहीं है, पढ़ाऊंगा आगे, पहले Satish Chandra खत्म हो जाए, क्योंकि हाँ हल्का फुल्का एंशिएंट इंडिया में आपको NCERT में बता चुका हूँ। फिर क्या बोला जा रहा था, elements of confrontation and conflict remain strongly entrenched in both the communities. तो दोनों ही कम्युनिटीज के एक बहुत बड़े तबके अपने धर्म के साथ पूरी तरीके से जुड़े रहना चाहते थे, उनके एसेट्स को छोड़ना नहीं चाहते थे। आपने देखोगे बहुत बार मुस्लिम्स ने जबरदस्ती हिंदू को कन्वर्ट करने की कोशिश की, बट एक लिमिट से ज्यादा कन्वर्जेंस वो करवा नहीं पाए। तो एसिमिलेशन और कन्वर्जेंस का ये जो प्रोसेस था, जिसमें बहुत सारे अप एंड डाउन्स थे, अलग अलग रीजन में ये एसिमिलेशन और कन्वर्जेंस का प्रोसेस और डिस्ट्रक्शन का प्रोसेस अलग अलग पेस पे चला है, अलग अलग समय पे अलग अलग जगहों पे इस प्रोसेस की स्पीड अलग अलग रही है। ठीक है भाई, now will move on to architecture. But आगे जाने से पहले भाई वीडियो पे लाइक का बटन देखिए, अगर आपने ज्वाइन बटन नहीं दबाया तो हो सके तो ज्वाइन बटन दबा दो दोस्तों, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। तो please click the join button if possible. Video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक नहीं किया है तो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज़ का लिंक नीचे दे रखा है। And if possible click the join button. Video को लाइक किए बिना मत जाना, कमेंट बढ़ के कमेंट करके आप इस वीडियो का एंगेजमेंट नहीं बढ़ा सकते हैं, that is specifically very helpful.
तो आर्किटेक्चर, जब बात आई आर्किटेक्चर की, किसी भी इलाके का अगर नया रूलर बनेगा वो सबसे पहले क्या देखेगा, उसकी पहली रिक्वायरमेंट क्या होगी, रहना, वो कहाँ पे रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट रहना, दूसरी रिक्वायरमेंट पूजा करना। अभी पूजा करने का तरीका भाई दोनों कम्युनिटीज का अलग है, हिंदूज का अलग है, मुस्लिम्स का अलग है। तो भाई सबसे पहले तो जो मुस्लिम रूलर्स आए, इन्होंने जिन जिन जगहों पे पॉलिटिकल बादशाहत अपनी स्थापित की, उन्होंने बहुत सारे टेम्पल्स को कन्वर्ट किया इनटू मॉस्क, बहुत सारे बिल्डिंग्स को मॉस्क में कन्वर्ट कर दिया। बहुत सारे जो टेम्पल्स थे उनके मटेरियल को तोड़ दिया गया और फिर जो टूटा हुआ जो अवशेष बचा, मटेरियल बचा, उससे उन्होंने मॉस्क बना लिया। तो इसके एग्जाम्पल आपको दिख जाएंगे कुवत उल इस्लाम मॉस्क, Qutub minar के पास ही जो कुवत उल इस्लाम मॉस्क है वो पहले एक मंदिर हुआ करता था, उसको तोड़ दिया गया मंदिर को, और उसके बाद जो पत्थर थे उससे कुवत उल इस्लाम मॉस्क बना दिया गया। ये Qutub minar के पास है दिल्ली में। फिर एक बिल्डिंग है अजमेर में, अढ़ाई दिन का झोपड़ा। ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा पहले एक टेम्पल हुआ करता था, बाद में एक मोनास्ट्री हो गया और बाद में इसको तोड़ के किस में कन्वर्ट कर दिया गया भाई, अढ़ाई दिन का झोपड़ा एक मॉस्क में कन्वर्ट कर दिया गया। फिर आप देखोगे कि ऐसे बहुत से टाइम मतलब बिल्डिंग्स को तोड़ना, उसके बाद मस्जिद बना देना, या फिर कोई ऑलरेडी बिल्डिंग बनी हुई है अगर उसमें मॉडिफिकेशंस करके बिना तोड़े सुल्तान को पसंद आएगा कि नहीं भाई ये तो बिल्डिंग बहुत अच्छी, इसको तोड़ो मत, इसको मॉडिफाई करके मस्जिद बना दो, तो उस प्रकार से मस्जिद बना दी। और यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शंस करवाई जाती थी, इन कंस्ट्रक्शंस में खास बात होती थी कि जो स्टाइल ऑफ डेकोरेशन था वो बड़ी इंटरेस्टिंग थी। किसी भी प्रकार की ह्यूमन और एनिमल फिगर को यहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जाता था। वैसे भी ह्यूमन और एनिमल फिगर को सामने सामने दिखाना इसको काफी हद तक अन इस्लामिक माना जाता है, लेकिन हिंदू कल्चर में तो ह्यूमन और एनिमल फिगर्स दिखा दिए जाते थे, तो जो पहले बने हुए थे उनको तोड़ दिया गया। फिर फ्लावर्स के स्क्रॉल को इस्तेमाल किया गया, कुरान के वर्सेस को इस्तेमाल किया गया, और बिल्डिंग को जब बनाया गया तो उसको आर्टिस्टिक करने के लिए, उसको डेकोरेटिव करने के लिए उस पर कुरान के वर्सेस, फ्लावर्स के स्क्रॉल, इस प्रकार की चीजों को इंस्क्राइब किया गया। और इसके लिए इंडिजीनियस क्राफ्ट्स पर्सन का इस्तेमाल किया गया। मतलब वेस्ट एशिया से जहां से तुर्किश इन्वेडर्स आए थे, वो अपने साथ थोड़े बहुत आप कह सकते हो कि बनाने वाले लोगों को लेके आए, कुछ उन्होंने वेस्ट एशिया से बाद में मंगवाए, और कुछ आप देखोगे स्टोन कटर्स, मेजनरीज, जो कि इंडिया में इंडिजीनियस क्राफ्ट्समैन थे वो भी काफी टैलेंटेड थे, उनकी स्किल्स को भी यहाँ पे यूटिलाइज किया गया। ठीक है, तो ये सब आप देख सकते हो। अच्छा, टर्क्स ने Arch and Dome टेक्नोलॉजी को एक बड़े वाइडर स्केल पे इस्तेमाल किया। अब आप बोलोगे सर ये Arch and Dome क्या है, तो अक्सर का जैसे कि आप ताजमहल में जाओगे तो ओवरऑल कुछ इस प्रकार का आपको एक स्ट्रक्चर मिल जाएगा खड़ा हुआ। तो यहाँ पे एक पिलर लगा हुआ है, इस पिलर के ऊपर ऐसा स्लांटेड रंग का ऊपर ही बना दिया, इसको आप बोलते हो आर्च। फिर कहीं कहीं पे आपने देखा होगा कि ऊपर जो आ, मतलब मुस्लिम कंस्ट्रक्शन होती है उसमें इस प्रकार का गुंबद बना हुआ दिखता है, गोल सा गुंबद बना हुआ दिखता है, तो इसको आप बोलते हो डोम।
तो आर्च और डोम का जो कंस्ट्रक्शन है इसे इंडिया में लाया गया। हालांकि आर्च एंड डोम का कंस्ट्रक्शन इंडिया में पहले से था, बट वाइडर स्केल पे और ज्यादा साइंटिफिक तरीके से आर्च और डोम को बनाना और बड़े आर्च और डोम को बनाना, इस चीज की टेक्नोलॉजी को तुर्किश इन्वेडर्स इंडिया के अंदर लेके आए। खास बात यह है कि ऐसा नहीं है कि आर्च एंड डोम एक अरबिक इनोवेशन था, नहीं, आर्च एंड डोम के कंसेप्ट को बाइजेंटीन अंपायर जो था ना, जिसका सेंटर था रोम, वहां की बिल्डिंगों से लिया गया था। तो बाइजेंटीन अंपायर में ऑलरेडी इस आर्च एंड डोम टेक्निक को इस्तेमाल किया जा रहा है। आज भी आप रोम में और यूरोप के बहुत सारे चर्चेस को देखोगे जाके ना, तो वहां पे भी आर्च डोम तरीके का इस्तेमाल किया गया है। यानी इस प्रकार का एक आर्च बनाना और उसके ऊपर ओवरऑल एक डोम बना देना। डबल डोम भी हो सकता है, सिंगल डोम भी हो सकता है। आर्च भी अलग अलग प्रकार के होते थे, इस प्रकार का आर्च भी हो सकता है। डोम थोड़ा गोल सा गुंबद होता है, ओके, गोल सा गुंबद होता है। अब जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती चली गई, डोम ऊंचे होते चले गए, डोम चौड़े होते चले गए। Okay, many experiments were made in putting a round dome on a square building. तो चार आर्च ऐसे खड़े किए साइड बाय साइड, तो एक स्क्वायर बन गया, उसके ऊपर एक डोम सेट कर दिया। तो आर्च एंड डोम की टेक्नोलॉजी में यहाँ पे खासा आप कह रहा हूँ इजाफा हो रहा था और इसके चलते बड़ी बड़ी लॉफ्टी और इंप्रेसिव बिल्डिंग्स यहाँ पे बन रही थी। और जैसा कि मैंने बताया कि ऐसा नहीं था कि इंडिया में आर्च एंड डोम की टेक्नोलॉजी नहीं थी, थी, बट जिस लेवल पे साइंटिफिक इनोवेशंस के साथ, साइंटिफिक एक्यूरेसी के साथ आर्च एंड डोम को टर्किश लेके आए, वैसी नहीं थी पहले इंडिया में। और टर्किश ने भी इस आर्च एंड डोम टेक्नोलॉजी को कहां से कॉपी किया है, तो बाइजेंटीन एम्पायर से कॉपी किया है। अच्छा, आर्च और डोम स्टाइल में एक और अच्छी बात थी कि भाई ओवरऑल रूफ को सपोर्ट करने के लिए लार्ज नंबर ऑफ पिलर्स की जरूरत नहीं है। देखिए, नॉर्मल जब कंस्ट्रक्शन होता है तो जो फ्लोर होती है वो ऐसे होती है। अभी सपाट फ्लोर को सपोर्ट करने के लिए ओवरऑल आपको बहुत सारे बीच में पिलर लगाने पड़ेंगे, लेकिन आर्च एंड डोम स्टाइल में ओवरऑल पहले आर्चेस बन रहे हैं चारों तरफ से और उस आर्च के ऊपर आप एक डोम को रख दे रहे हो, ठीक है। हालांकि स्लैब और बीम्स भी इसमें इस्तेमाल होती हैं, तो इसमें होता यह है कि बीच का जो हॉल बनेगा उस हॉल में आपको बहुत ज्यादा पिलर्स की जरूरत नहीं होगी, रूफ को सपोर्ट करने के लिए पिलर की जरूरत नहीं होगी। और जब भी राजा साहब कोई बड़ी, आप कह सकते हो कि सभा वगैरह लिया करते थे, तो अगर उस सभा में बीच में बहुत सारे पिलर्स हैं तो राजा साहब को आधे लोग देख ही नहीं पाएंगे। तो मॉस्क में, पैलेसेस में आर्च एंड डोम टेक्निक का अगर इस्तेमाल होता है तो बीच में पिलर्स कम होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दो फोटोज दिखाता हूं। जैसे आप अगर आप इस पर्टिकुलर फोटो को देखो तो इस फोटो के अंदर जो हॉल है उसमें आपको बहुत सारे पिलर्स दिख रहे हैं। ये पिलर्स रूफ को सपोर्ट करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं, लेकिन आर्च एंड डोम के अंदर जो एक बड़ा हॉल बनेगा उसमें पिलर नहीं होंगे। अब जस्ट इमेजिन करिए कि इस हॉल में जो पिलर्स दिख रहे हैं, अगर कोई पिलर के पीछे बैठा हो तो सामने स्टेज पे खड़े होकर जो बोल रहा है उसकी वो देख नहीं पाएगा।
तो कुल मिला के आर्च एंड डोम में एक लंबा सा आपको एरिया मिल जाता था जहां पे बीच में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन या बीच में कोई भी पिलर नहीं होता था। तो इसको आप सिंपल आर्च एंड डोम बोल सकते हो। मतलब चारों तरफ आर्चेस बना बना के आपने सपोर्ट दे दिया और उसके ऊपर गुंबद रख दिया, एक डोम रख दिया, तो आर्च एंड डोम बन गया। अब जितना बड़ा डोम उतना बड़ा अंदर का सपाट इलाका, वहां पे कोई भी पिलर नहीं है। तो आई होप आपको ये आर्च एंड डोम वाली चीज थोड़ी समझ में आ गई हो। मतलब आर्च एंड डोम में फिर से एक बार आपको बता देता हूं, अगर थोड़ा सा भी डाउट रह गया हो। एक आर्च आपने ऐसा बनाया, साइड में इसके एक आर्च ऐसे लगा दिया, ओवरऑल इसको चौकोर घुमा दिया और उसके ऊपर एक डोम रख दिया। अब ये डोम जितना ज्यादा बड़ा होगा, ये डोम जितना ज्यादा बड़ा होगा ओवरऑल उतने ही स्ट्रांग नीचे आपको आर्चेस रखने पड़ेंगे, लेकिन बीच का एक इलाका ऐसा आ जाएगा जहां पे आपको पिलर की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, तो the arch and dome method dispensed with the need of a large number of pillars to support the roof and the enabled the construction of a large hall with a clear view. तो क्लियर व्यू का एक लार्ज हॉल बन गया, यहाँ पे आपके मॉस्क और वगैरह पैलेसेस वगैरह बनाए जा सकते थे। अब सबसे खास बात यह थी कि जितना बड़ा डोम उतनी ही स्ट्रांग सीमेंट, उतने ही स्ट्रांग पत्थर। और सबसे खास बात है कि हल्के पत्थर, तो हल्का मोर्टार, सीमेंट हल्की, सीमेंट स्ट्रांग भी, पत्थर हल्के। तो जितना बड़ा आपको जमीनी स्ट्रक्चर बनाना है तो वहां पे जो क्वालिटी होगी मोर्टार की, सीमेंट वगैरह की, वो भी स्ट्रांग होनी चाहिए, हाई क्वालिटी की होनी चाहिए। और जो पत्थर लगा रहे हो वो उतने भारी नहीं होने चाहिए ताकि वो वहां पे सेट हो जाए। तो इसीलिए जो आर्किटेक्चरल फॉर्म्स थे वो भी सुपीरियर थे और साइंटिफिक थे, और जो मोर्टार यहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा था वो बड़े सुपीरियर काइंड का था। और नॉर्थ इंडिया में इसका ज्यादा इस्तेमाल होने लगा, रीजन बीइंग टर्क्स इसको एक बड़े लेवल पे इस्तेमाल कर रहे थे। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आर्च एंड डोम टाइम पहले भी एग्जिस्ट करता था, बट उस स्केल पे इस्तेमाल नहीं होता था और ओवरऑल इतना एफिशिएंट भी नहीं था। ठीक है, टर्क्स के बाद तो भाई जबरदस्त तरीके से इसका इस्तेमाल होने लगा। ओके, जब इंडिया में पहले आर्च एंड डोम मेथड बनता था टर्किश इन्वेडर्स के आने से पहले, तब साइंटिफिक तरीके से नहीं बनता था, अब साइंटिफिक तरीके से बनने लगा। प्लस अब यहाँ पे कुछ बहुत टेक्निकल और बहुत साइंटिफिक चीजें भी दे रखी हैं, उतना उसकी जरूरत नहीं। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, the architectural device generally used by the Indians consisted of putting one over the another, narrowing the gap till it could be covered by the coping stone or by putting a beam over a slab of stones. The Turkish ruler used the both and arm method as well as beam and slab method. देखिए क्या होता है बीम स्लैब में, क्या होता है जब भी घर वगैरह होता है तो आप मान लीजिए ये एक बड़ी लेंथ है, इसमें गिट्टी लगा रही तो ईंट लगाई जाएगी, एक ईंट लगेगी, एक ईंट लगेगी, एक ईंट लगेगी। मान लो भरते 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 ये ईंट ईंट भरते भरते आप मान लो एंड में इतनी जगह बच गई। अब इतनी जगह पे पूरी एक ईंट तो आ नहीं पाएगी, तो ईंट तोड़ के आधी लगा दी। फिर ईंटों की कुछ लेयर के बाद एक स्लैब लगाई ताकि ओवरऑल बिल्डिंग को सपोर्ट मिल सके, सरियाएं लगाई, सलाखें डाली अंदर। तो ओवरऑल इंडिया में जो कंस्ट्रक्शन होता था ना, वो आपका आर्च एंड डोम तो होता नहीं था, वो स्लैब एंड बीम वाला कंस्ट्रक्शन होता था। अब नो डाउट स्लैब और बीम कंस्ट्रक्शन से जो ओवरऑल स्ट्रक्चर की ताकत है वो बढ़ जाएगी, ये बात इन तुर्किश इन्वेडर्स को पता थी। इन तुर्किश इन्वेडर्स को अपनी जो स्ट्रक्चर्स थे उनकी ताकत भी बढ़ानी थी। तो तुर्किश इन्वेडर्स ने क्या किया कि आर्च एंड डैम को तो बनवाए रखा, उसके साथ साथ उसमें स्लैब और बीम मेथड भी लगा दिया। और आर्च एंड डोम मेथड इनको इतना पसंद इसलिए आता था क्योंकि इससे स्काईलाइन बहुत अच्छी बनती थी, समझ गए। लॉफ्टी और इंप्रेसिव बिल्डिंग्स बनती थी, स्काईलाइन बहुत था, dome provided a pleasant sunline. आज भी अगर आप टर्की साइड चले जाओ और ओवरऑल हैगिया सोफिया जैसे आप मॉस्क को देखो, पहले तो खैर म्यूजियम था, अब तो मॉस्क हो गया, तो वो स्काईलाइन उसकी बहुत अट्रैक्टिव लगती है क्योंकि उसके ऊपर आपको एक डोम सा नजर आएगा, बड़ा चौड़ा सा आपको डोम नजर आएगा। तो इस प्रकार के डोम्स अगर लगातार आपको बिल्डिंग में दिखते हैं तो एक अलग ही प्रकार की स्काईलाइन। स्काईलाइन मतलब कि आप ओवरऑल किसी ऊंचाई बिल्डिंग पे जाके खड़े होके अपने सामने जो शहर है उसको देखो, तो शहर में जो स्काई में जो गगनचुंबी इमारतें हैं और जिस प्रकार से भी कंस्ट्रक्शन है उसको आप स्काईलाइन बोलते हो। तो आपकी बिल्डिंगों की कंस्ट्रक्शन कैसी है, ओवरऑल कितनी ग्रीनरी है, इस पे डिपेंड करेगी आपकी स्काईलाइन। तो यहाँ पे जितने अच्छे डेकोरेटिव बिल्डिंग्स बनेगी स्काईलाइन उतनी अच्छी होगी। स्काईलाइन को इंप्रूव करना इन टर्किश इन्वेडर्स का बहुत बड़ा एम था, इसीलिए ये लोग क्या करते थे कि आर्च एंड डोम मेथड को बहुत एक्सटेंसिवली यूज करते थे। फिर बाय डेकोरेशन में आप देखोगे कि टर्क्स ने ह्यूमन और एनिमल फिगर को इंक्लूड नहीं किया, क्योंकि इस्लाम में ह्यूमन और एनिमल फिगर दिखाना अलाउड नहीं है। उन्होंने ज्योमेट्रिकल और फ्लोरल डिजाइन को इस्तेमाल किया, कुरान के वर्सेस को इस्तेमाल किया, अरबिक स्क्रिप्ट का इस्तेमाल होने लगा आर्ट में, और the combination of these decorative devices was called arabesque. अब ये एराबेस्क क्या चीज है, देखिए ये एराबेस्क के डिजाइन है। इन डिजाइन को देखिए, इस डिजाइन को देखिए, ये सब बेसिकली एराबेस्क की डिजाइन है। बहुत सारे पैटर्न्स को यहाँ पे एक दूसरे के साथ जोड़ दिया है। तो यहाँ पे आपको अरेबिक में कुछ लिखा हुआ दिख जाएगा, फूल पत्तियां भी दिख जाएंगी, ओवरऑल बहुत सी और आपको ड्राइंग्स दिख जाएंगी। तो ओवरऑल मिक्सचर सा बना दिया है यहाँ पे एक ड्राइंग का, और मिक्सचर को किसी इस प्रकार से दिखाया कि वो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, तो इसको आप बोलते हो एराबेस्क। ओके, यहाँ पे हिंदू मोटिव्स की चीजें भी जोड़ी गई, जैसे बेल मोटिव, स्वस्तिका, लोटस, इस प्रकार की चीजों को भी जोड़ा गया। तो टर्क्स भी बहुत ज्यादा डेकोरेट करते थे, इंडियंस तो अपने आर्ट फॉर्म्स को डेकोरेट करते ही थे, टर्क्स भी यहाँ पे बहुत डेकोरेट करते थे। और इस डेकोरेशन के लिए जो इंडियन स्टोन कटर्स थे उनका इस्तेमाल किया जाता था। अब स्टोन से बिल्डिंग बन रही है तो जो बिल्डिंग का आउटर सरफेस है, अगर उसके ऊपर आपको डेकोरेशन करना है तो माइनर स्केल पे उसको कट तो करना पड़ेगा ना, तो यहाँ पे स्टोन कटर्स का काम आ जाएगा। और स्टोन कटर्स का भी बिल्कुल स्किलफुल काम, अगर थोड़ा सा भी बिल्डिंग बनने के बाद पत्थर आपने गलत काट दिया तो पूरी की पूरी बिल्डिंग खराब हो जाएगी, उसके ऊपर डिजाइन नहीं आएगी।
फिर ओवरऑल यहाँ पे सुल्तान आपके को हाथ काट दें, ठीक है ना, पागल सुल्तान बैठा करते थे उस समय पे। तो इसके चलते ओवरऑल यहाँ पे जो भी स्टोन कटर्स दिखेंगे बहुत हाईली स्किलफुल स्टोन कटर्स आपको दिखेंगे। फिर अगर इल्तुतमिश का अगर आप स्मॉल टोंग देखते हो नियर Qutub minar न्यू दिल्ली, वहां पे भी आपको इस प्रकार की डिजाइन आउटर स्टोन्स पे देखने को मिल जाएंगी। और इन स्टोन्स पे इन टर्क्स ने कलर का भी इस्तेमाल किया है, रेड रेड सैंडस्टोन का इस्तेमाल किया है। तो ओवरऑल डिजाइन तो बनवाते ही थे स्टोन को काट काट के, उसके ऊपर कलरफुल डिजाइन बनवाते थे। तो कलर का बहुत इंटीग्रेट प्रयोग करते थे, साथ साथ डिजाइनें भी बहुत इंटीग्रेट बनवाते थे। रेड सैंडस्टोन का इस्तेमाल होता था, येलो सैंडस्टोन का इस्तेमाल होता था, मार्बल का इस्तेमाल होता था डेकोरेशन के लिए। तो इन हर तरीके के मटेरियल्स का टर्क्स ने इस्तेमाल किया। अगर देखा जाए सबसे मैग्निफिसेंट बिल्डिंग जो कि टर्क्स ने यहाँ पे बनवाई है थर्टीन सेंचुरी में, वो थी आपकी Qutub minar. भाई ये जो टेपरिंग टावर था ये 71.4 मीटर हाई था, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको शुरू करवाया, इल्तुतमिश ने इसको खत्म करवाया। शुरू शुरू में तो नाम से लगा कि भाई ये जो दिल्ली के सूफी सेंट थे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके नाम पे पड़ा है Qutub minar. बट एक्चुअली में जब ये बन रहा था तो इसका नाम Qutub minar नहीं था, इसका नाम था कुवत अल इस्लाम मॉस्क। अब अगर इस्लामिक हिस्ट्री की बात करें तो आपको टावर बनाने का ट्रेडिशन इंडिया में भी मिलेगा, वेस्ट एशिया में मिलेगा, लेकिन ये जो Qutub minar है ये बहुत तरीके से यूनिक है, बहुत ही स्किलफुल तरीके से इसको बनाया गया है। जो बालकनीज है they have been projected yet linked with the main tower. The use of red and white sandstone and marbles in panels and in the top stages and the ribbed effect. तो मतलब कुल मिला के ओवरऑल जो तम ये इसकी Qutub minar की जो कंस्ट्रक्शन हुई है इसमें तो टेपरिंग है। टेपरिंग का मतलब क्या हो गया, तो नीचे से देखिए चौड़ा है और जैसे जैसे आप ऊपर देखोगे जाओगे ये पतला होता जाएगा। फिर इसकी डिजाइन देखिए, एक तरफ स्क्वायर बाहर आया, एक तरफ सर्कल बाहर आया, फिर एक तरफ स्क्वायर बाहर आया, फिर एक तरफ सर्कल बाहर आया, एक तरफ पॉइंटेड बाहर आया, फिर सर्कुलर सरकमफ्रेंस बाहर आया। तो बड़े जबरदस्त यहाँ पे डिजाइन बना रखी है, सैंडस्टोन वगैरह का प्रयोग कर रखा है। और बालकनियां आप देखिए बाहर की तरफ प्रोजेक्ट हो रही हैं, लेकिन वो साथ साथ इंटरनल टावर्स के साथ भी जुड़ी हुई हैं। तो बहुत आप कह सकते हो कि जबरदस्त किस्म की कारीगरी इस Qutub minar में यहाँ पे इस्तेमाल हुई है। और खलजी पीरियड में बहुत सी बिल्डिंग एक्टिविटी हुई है। अलाउद्दीन ने जो अपनी कैपिटल थी सीरी में बनाई थी। सीरी नाम की जगह ये Qutub minar से कुछ किलोमीटर ही दूर थी। आज की डेट में सीरी का कुछ भी नहीं बचता है, इतना इंटेंस कंस्ट्रक्शन हुआ दिल्ली में, क्या ही बचा हुआ होगा उस समय का। अब खुशनसीबी की बात यही है कि भाई Qutub minar ही बच गया, यही बड़ी बात थी। अच्छा एक और बात बता दूं, कुतुबुद्दीन ऐबक ने ये ट्राई की, सॉरी कुतुबुद्दीन ऐबक कह रहा हूं, अलाउद्दीन खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी ने कोशिश की थी कि Qutub minar से भी दुगना ऊंचा टावर बनवाएगा वो। अब कौन सा अलाउद्दीन खिलजी चढ़ के वहां पे कारीगरी कर रहा था, वहां तो दूसरे कारीगर चढ़ के कारीगरी कर रहे थे ना। आप समझ सकते हो कि इस पर्टिकुलर Qutub minar को बनाते वक्त कितने कारीगर मरे होंगे, कितने कारीगर ऊपर चढ़ के बना रहे होंगे, वो गिर पड़े होंगे नीचे। बट बादशाह को उससे क्या फर्क पड़ता है, और बादशाह को तो जो काम करवाना है वो करवाना ही है। तो आप यहाँ पे देखोगे कि अलाउद्दीन खिलजी ने प्लान किया कि Qutub minar से दुगना ऊंचा एक टावर बनाएंगे। अनफॉर्चुनेटली, मतलब फॉर्चुनेटली कह लो या अनफॉर्चुनेटली कह लो, अब जो कारीगर बनाने वाले थे उनकी तो हलक में जान अटकी होगी ना कि कौन चढ़ के ऊपर बनाएगा, तो वो मर गया और उसके बाद उस पर्टिकुलर आइडिया को इंप्लीमेंट नहीं किया गया। लेकिन आप देखोगे कि जो डोर है ना, Qutub minar का जो डोर है, या फिर कह लीजिए उस समय पे जो कुवत उल इस्लाम मॉस्क का जो डोर था, आज दोनों का एक ही डोर, इसको बोला गया अलाई दरवाजा। अलाई दरवाजा आज भी दिल्ली की महरौली में, वहीं पे आपको Qutub minar है। जो लोग दिल्ली वगैरह घूमने जाते हैं, एक दिन का भी टूर करोगे तो ये सब चीज़ें, अलाई दरवाजा और आपको Qutub minar, ये सब देखने को मिल जाएगा। अलाई दरवाजा को यहाँ पे बनाया गया। अलाई दरवाजा की अगर आप बनावट देखोगे, इसमें भी अंदर की तरफ एक डोम है। पहली बार आप कह सकते हो कि ऐसा दरवाजा यहाँ पे बनाया गया है जिसमें आर्च भी है, डोम भी है, इसको बिल्कुल स्ट्रिक्ट साइंटिफिक लाइंस के ऊपर बनाया गया। ओके, तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि आर्च एंड डोम की टेक्निक को अलाई दरवाजा में इतने साइंटिफिक तरीके से इस्तेमाल किया गया कि ये बोला गया कि इस समय तक Indian craftsman arch and dome की सारी टेक्निक को बिल्कुल बारीकी से समझ चुके थे। देखिए यहाँ पे आपको अलाई दरवाजा दिख रहा है। इस पर्टिकुलर अलाई दरवाजा को आप देखो तो इसमें आपको आर्च भी नजर आ रहा है, सामने ही आपको आर्च नजर आ रहा है और ऊपर की तरफ आपको डोम भी रखा नजर आ रहा है। और जब इस अलाई दरवाजा को क्रॉस करके आप जाओगे तो दूसरी तरफ छोटा सा आपको यहाँ पे Qutub minar का भी खड़ा हुआ हिस्सा नजर आ रहा है। तो ये जो आप कह सकते हो अलाई दरवाजा है, बिल्कुल Qutub minar के बगल में। महरौली अगर आप Qutub minar देखने जाओगे तो दरवाजा भी आपको दिख जाएगा। साइंटिफिक लाइन पे आर्च एंड डोम आर्किटेक्चर का सबसे जबरदस्त एग्जाम्पल है ये अलाई दरवाजा। तो इस पर्टिकुलर अलाई दरवाजा को जिस समय पे बनाया गया, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा बोला गया कि जो इंडियन क्राफ्ट्समैन थे, जो भारत के कारीगर थे, उनको अब यहाँ पे ओवरऑल मास्टरी आ गई थी आर्च एंड डोम की टेक्निक को बिल्टअप करने में। भाई फिर खिलजी वंश के बाद जब बाद में तुगलक वंश आएगा तो तुगलक वंश में Delhi Sultanate का क्लाइमैक्स था। आप कह सकते हो जो बिल्डिंग एक्टिविटी थी खासकर उसका क्लाइमैक्स था। यहाँ पे देखिए, there was a great building activity in Tughlaq period which marked the climax of Delhi Sultanate as well as the beginning of its decline. तो मतलब तुगलक ये शासन के अंदर, मतलब पूरे के पूरे Delhi Sultanate के अंदर जो तुगलक वंश रहा है, तुगलक वंश में भी जबरदस्त तरीके से बिल्डिंगें बनाई गई। लेकिन तुगलक वंश आप कह सकते हो कि पावर का जेनिथ था। इसके बाद अगर आप देखोगे तो जो तुगलक वंश की ताकत थी ना, ये जो Delhi Sultanate की ताकत थी वो गिरने लगेगी। इसके बाद जो सैयद डायनेस्टी थी तो वैसे भी ताकतवर नहीं थी और लोधी डायनेस्टी भी ऑलमोस्ट खत्म ही थी। गियासुद्दीन तुगलक और मोहम्मद तुगलक ने बनाया था यहाँ पे एक ह्यूज पैलेस फोर्ट्रेस कॉम्प्लेक्स, जिसको आप बोलते हो तुगलकाबाद। आज भी तुगलकाबाद आपको दिल्ली में देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे एक आर्टिफिशियल लेक बनाई यमुना के पानी से। जो गियासुद्दीन तुगलक का टॉम है दिल्ली में, वहां पे आपको उस समय का आर्किटेक्चर दिख जाएगा। जबरदस्त स्काईलाइन देखने के लिए ये जो टॉम्ब है गियासुद्दीन तुगलक का, इसको ऊंचाई पे बनाया गया, क्योंकि जब भी अगर कोई अगल बगल से निकले तो जो चीज ऊंचाई पे बनी हुई होगी वो पहले दिखेगी। तो मार्बल डोम बनाया, उसको ऊंचाई पे बनाया, तो वहां से कोई भी बगल से निकले तो उसको ओवरऑल वो जगह है वो काफी खूबसूरत दिखे।
फिर तुगलक आर्किटेक्चर में स्लोपिंग वॉल्स बनाई जाती थी, ढलान वाली दीवारें बनाई जाती थी जिनको बैटर कहा जाता था। ओके, और इस बैटर के चलते जो बिल्डिंग की स्ट्रेंथ होती थी, सॉलिडारिटी होती थी, वो भी बढ़ जाता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखो तो शुरुआती तुगलक वंश में आपको बैटर दिखेगा, लेकिन फिरोज तुगलक के समय पे बैटर यानी स्लोपिंग वॉल्स वाला कंसेप्ट आपको नहीं दिखेगा। अब ये फाइनल न्यूएंसेस हैं, याद रहे तो ठीक है, नहीं याद रहे तो नहीं ठीक है। अब तो मेंस में भी इस प्रकार के क्वेश्चन देखिए नहीं पूछे जाते हैं। फिर ये जो आर्च में लिंटल और बीम को लगा के जो बिल्डिंग बनाने का काम था, ये फिरोज तुगलक ने शुरू किया। एक हौज खास नाम का जो प्लेजर रिजॉर्ट है, ये भी तुगलक के समय पे बनाया गया, जिसके आसपास एक बहुत बड़ी सी उस समय पे लेक हुआ करती थी, वहां पे एक मदरसा भी था। तो इस प्रकार की बहुत सी बिल्डिंग्स आप देखोगे Delhi Sultanate के समय पे बनी थी, और दिल्ली चूंकि उनका गढ़ था तो दिल्ली के आसपास तो बहुत सारी बिल्डिंग्स होंगी ही होंगी। फिर फिरोज शाह के नए फोर्ट में आप देखोगे यहाँ पे कुछ और बिल्डिंगें बनाई गई, जिसको कोटला बोला गया। फिरोज शाह कोटला आज के डेट में स्टेडियम है। तो ये फिरोज शाह कोटला आप कह सकते हो कि इसके आसपास का जितना भी कंस्ट्रक्शन था ये फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। ओके, अब खास बात यह थी कि तुगलक के कंस्ट्रक्शंस में एक चीज थी कि वो लोग रेड सैंडस्टोन इस्तेमाल नहीं करते थे। रेड सैंडस्टोन थोड़ा महंगा होता था और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी एक मेजर स्केल पे हो रही थी, तो रेड सैंडस्टोन का इस्तेमाल नहीं किया जाता था तुगलक्स के द्वारा। तुगलक्स इस्तेमाल करते थे ग्रे स्टोन। तो ग्रे स्टोन आसानी से अवेलेबल था, सस्ता भी था, तो कंस्ट्रक्शन में तुगलक्स ने ग्रे स्टोन को ज्यादा इस्तेमाल किया। बट ग्रे स्टोन में प्रॉब्लम थी, ये हार्ड था, तो इसको कार्व करना, इसको शेप में लाना काफी मुश्किल था। ओके, और तुगलक की बिल्डिंग्स में पहले जितना डेकोरेशन देखने को नहीं मिला है। तो शुरुआती जो टर्किश रूलर थे आपके Delhi Sultanate के अंदर, उन्होंने बिल्डिंग्स में जितना कंस्ट्रक्शन किया और उसके साथ साथ डेकोरेशन किया, उतना डेकोरेशन आपको तुगलक बिल्डिंग्स में देखने को नहीं मिलेगा। ज्यादातर अगर आप फिरोज तुगलक की बनाई हुई बिल्डिंग्स देखोगे तो उसमें गुलाब, गुलाब मतलब कमल का फूल, लोटस आपको दिख जाएगा। गुलाब गलती से बोलते हैं, कमल का फूल, लोटस आपको बहुत सारी जगहों पे दिख जाएगा। फिर इस समय पे बहुत बड़े बड़े मस्जिद भी बनाए गए। मस्जिद तो बनाए जाएंगे भाई, Delhi Sultanate के जितने भी फॉलोअर्स थे सब मुस्लिम्स थे, तो वो मस्जिद बनाएंगे। आप सबको यहाँ पे नहीं एक्सप्लेन किया गया, लेकिन आप कह सकते हो कि एक इंडिपेंडेंट स्टाइल थी आर्किटेक्चर की, जिसमें बहुत सारी अलग अलग स्टाइल्स को जोड़ दिया गया था। उसमें टर्किश स्टाइल भी थी, इंडियन स्टाइल भी थी। कुछ हद तक इस बिल्डिंग ट्रेडिशन को लोधीज ने भी आगे बढ़ाया। आर्च, लिंटल, बीम सबका इस्तेमाल किया, बालकनीज का बनाना, राजस्थानी गुजराती साइज के भी कुछ आप कह सकते हो एलिमेंट्स को यहाँ पे इम्बाइब किया लोधीज ने। बट लोधीज के समय की बिल्डिंग उतनी ज्यादा आप कह सकते हो कि कॉम्प्रिहेंसिवली नहीं कवर की गई है, उसकी देखिए जरूरत भी नहीं है। अगर आप लोधी के समय की कंस्ट्रक्शन को देखना चाहते हो तो दिल्ली में लोधी गार्डन्स देख सकते हो जाके, तो वहां पे ओवरऑल उस समय पे लोधी किस प्रकार से कंस्ट्रक्शन करेंगे वो देखने को आपको मिल जाएगा।
तो जब तक Delhi Sultanate पूरा तरह टूट गया, इंडिविजुअल स्टाइल्स ऑफ आर्किटेक्चर देश के अलग-अलग भागों में इवॉल्व हो चुकी थी और इन इंडिविजुअल स्टाइल्स ऑफ आर्किटेक्चर में बहुत हद तक जो Delhi Sultanate की स्टाइल्स थी इनको भी इम्बाइब किया गया था। ऐसा नहीं था कि जो टर्किश रूलर्स आ रहे थे यही केवल हमारी इंडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर को अपने टर्किश आर्किटेक्चर के साथ मिला रहे थे। At the same point of time Turkish art में, टर्किश आर्किटेक्चर में जो अच्छी अच्छी चीजें थी ना, वो रीजनल लेवल पे भी राजे रजवाड़े अडॉप्ट कर रहे थे और साउथ इंडिया में, ईस्ट इंडिया में, वेस्ट इंडिया में, हर जगह पे जो भी बिल्डिंग्स बनी हैं उसमें Delhi Sultanate का जो इन्फ्लुएंस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। चाहे बंगाल की बात करो, गुजरात की बात करो, मालवा की बात करो और डेक्कन की बात करो। ठीक है भाई, तो ये सब चीजें हमने यहाँ पे देखी हैं। अगली वीडियो में we will move on to religious ideas and beliefs, Sufi movement के बारे में हम लोग अगली वीडियो में बात करेंगे और ये जो चिश्ती और सुहरावर्दी सिलसिला है इसके बारे में हम लोग अगली वीडियो में बात करेंगे। फिर उसके बाद आ रहा है आपका भक्ति मूवमेंट आ रहा है। भक्ति मूवमेंट के बाद अगर आप देखेंगे तो वैष्णवाइट मूवमेंट होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर लिटरेचर और फाइन आर्ट्स में पहुंचेंगे, संस्कृत लिटरेचर के बारे में बात करेंगे, अरेबियन पर्शियन लिटरेचर के बारे में बात करेंगे, थोड़ा बहुत रीजनल लैंग्वेजेस फाइन आर्ट के बारे में देखेंगे और चैप्टर फिर खत्म हो जाएगा। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोग साथ वीडियो को शेयर करें, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइए।